हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग दोस्तों। इस वीडियो में हम लोग SSC GD एग्जाम 2023-24 के ऑल शिफ्ट में पूछा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये सारे क्वेश्चंस हमारे आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स, इसके अलावा दोस्तों आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि SSC GD एग्जाम 2023-24 में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, भारतीय संविधान में नागरिकता संबंधी प्रावधान संविधान के किस भाग में? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन आपके ट्रेंड में रहेंगे। करेक्ट आंसर होगा इसका भारतीय संविधान में नागरिकता संबंधी प्रावधान संविधान के भाग दो में है। अनुच्छेद की बात करें तो पांच से ग्यारह में है। ध्यान रखेंगे, भारतीय संविधान में नागरिकता का वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद पांच से ग्यारह में है, जो कि संविधान का भाग दो है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? करेक्ट आंसर होगा भाग तीन में। और अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद बारह से लेकर अनुच्छेद पैंतीस तक। प्रारंभ में सात मूल अधिकार थे, हम लोग जानते हैं, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटा दिया गया। तब से टोटल मूल अधिकारों की संख्या छह है। और मूल अधिकार ये किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यूएसए के संविधान से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्यों का वर्णन है? तो कौन सा भाग है? भाग चार का का है। अनुच्छेद की बात करें तो इक्यावन ए है। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुतियों के आधार पर संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था। उस समय दस थे, लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा एक मूल कर्तव्य बढ़ा दिया गया। कौन सा? छह से चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा दिलाना उनके माता पिता का कर्तव्य होगा। तब से टोटल मूल कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है। ध्यान रखिएगा आप लोग, भाग की बात करें तो चार का है, अनुच्छेद की बात करें तो इक्यावन ए है। अगला क्वेश्चन है, अस्पृश्यता का संविधान के किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद सत्रह। ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। समानता का अधिकार जिसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह से अठारह में है, उसमें जो आर्टिकल सेवनटीन है दोस्तों अस्पृश्यता के अंत से संबंधित है। और जो उपाधियों का अंत है, अगला हमारा क्वेश्चन ये आर्टिकल अट्ठारह में आता है। दोनों ध्यान रखेंगे, अस्पृश्यता का अंत संविधान के अनुच्छेद सत्रह में है और उपाधियों का अंत संविधान के अनुच्छेद अट्ठारह में है। अगला क्वेश्चन, छह से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद इक्कीस का जो का है दोस्तों, छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा इसे भी जोड़ा गया था, आर्टिकल इक्कीस का, जिसके द्वारा दोस्तों प्रावधान किया गया कि छह से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, ग्राम पंचायत की स्थापना का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद चालीस में है। बात करें दोस्तों तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से लेकर अनुच्छेद इक्यावन तक डीपीएसपी यानी कि direct principle of state policy राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का वर्णन है, जो कि संविधान का भाग चार है। इसमें जो आर्टिकल फोर्टी है ग्राम पंचायतों की स्थापना का प्रावधान करता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन भी दोस्तों हमारा डीपीएसपी से ही संबंधित है, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। समान नागरिक संहिता आप लोग ध्यान रखेंगे, यूसीसी यूनिफॉर्म सिविल कोड इसका पूरा नाम है। क्वेश्चन है समान नागरिक संहिता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 44 है। ये क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, आप लोग नोट करके रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है धन विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 110। ध्यान रखिएगा, धन विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद 110। अब इसका रिवीजन जरूर कीजिएगा दोस्तों, क्वेश्चन को पलट के भी पूछा जा सकता है। अनुच्छेद 10 का संबंध किससे है या अनुच्छेद 10 में किसका वर्णन है? आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे। क्वेश्चंस को दोनों तरफ से पूछे जाते हैं जीके के। अगला क्वेश्चन है भारत का महान्यायवादी संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद 76 है। भारत का महान्यायवादी यानी कि भारत का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? महान्यायवादी होता है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। इसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 76 में है। और जो राज्य का महाधिवक्ता होता है दोस्तों, यानी कि राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो महाधिवक्ता होता है। इसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद 165 यानी कि 165 में है। दोनों ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने किया था? तो बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा किया गया था। इन्होंने ही त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव दिया था, जिनमें थे ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, ब्लॉक व जिला पंचायत। सर्वप्रथम दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले से पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ किया गया था। क्वेश्चन और पूछा था यहाँ से दोस्तों, तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ बानवे में किया गया था, इसी के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। आर्टिकल 40 हम लोग देख चुके हैं दोस्तों, जो कि ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है। भारतीय संविधान के भाग नौ और अनुसूची ग्यारह में भी पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है निम्न में कौन सा संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? तो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम है, जिसे उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। ध्यान रखेंगे, मिनी संविधान या लघु संविधान या संविधान का मैग्ना कार्टा, तीन नाम से जाना जाता है बयालीसवें संविधान संशोधन को, जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। इसी के द्वारा मूल कर्तव्य को भी जोड़ा गया था, आप लोग जानते हैं, हम लोग चर्चा भी कर चुके हैं सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुतियों के आधार पर। और इसी के द्वारा दोस्तों जो प्रस्तावना में तीन शब्द कौन कौन से, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ये तीनों शब्द भी बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा ही जोड़े गए थे। इसीलिए इसे बहुत सारे संशोधन के कारण दोस्तों मिनी संविधान या लघु संविधान या संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा कब अंगीकृत किया गया? तो करेक्ट आंसर होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ध्यान देंगे, कैबिनेट मिशन प्लान के अधीन संविधान सभा का गठन किया गया था। टोटल सदस्यों की संख्या तीन सौ नवासी रखी गई थी। प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी और इसी दिन डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। पुनः नेक्स्ट बैठक 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। इस दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। पुनः नेक्स्ट बैठक 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था, जो कि 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को मान्य हुआ। और इसका इसकी अंतिम बैठक यानी जिस दिन संविधान पारित हुआ, हमारा क्वेश्चन है, अंगीकृत किया गया छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ये भी ध्यान रखेंगे।
भारतीय संविधान के निर्माण के समय विभिन्न समितियों का भी गठन किया गया था, जिनमें प्रारूप समिति बार बार पूछा जाता है। इनके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। एक निर्मात्री समिति या कार्य संचालन समिति है, इनके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार वी एन राव को नियुक्त किया गया था। सारी चीजें ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान में संसदीय शासन प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई? तो ब्रिटेन से ली गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे हाईलाइटेड क्वेश्चन हैं दोस्तों, सिलेक्टेड क्वेश्चन यहाँ पे डाले गए हैं। भारतीय संविधान में संसदीय शासन प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई? ब्रिटेन से ली गई। और अगला भी देखिएगा, भारतीय संविधान में जो एकल नागरिकता का प्रावधान है किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये भी ब्रिटेन से ही लिया गया है, दोनों ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे हम लोग, भारतीय संविधान में मूल अधिकार एवं न्यायिक पुनर्विलोकन का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यूएसए से लिया गया है। क्या क्या मूल अधिकार जिसका हम लोग बात कर चुके हैं और चर्चा भी पूरी तरह से कर चुके हैं, और न्यायिक पुनर्विलोकन इसी के कारण से दोस्तों चाहे भारत का सुप्रीम कोर्ट हो या यूएसए का सुप्रीम कोर्ट हो, शक्तिशाली माना जाता है, यानी सशक्त माना जाता है कि न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति से प्राप्त है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची बार बार पूछा जाता है वनडे एग्जाम में। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची का प्रावधान किस देश के संविधान से ली गई? तो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। हम लोग जानते हैं दोस्तों भारतीय संविधान की अनुसूची सात में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का वर्णन है। किस अनुसूची में? सात में। संघ सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद को है। राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य विधानमंडल को है। समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद और राज्य विधानमंडल दोनों को है। लेकिन अगर किसी भी विषय पर दोनों के मध्य विवाद उत्पन्न होता है तो भारतीय संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। ध्यान रखिएगा। पुलिस व्यवस्था की सूची का विषय बार बार पूछा जाता है, राज्य सूची का विषय है। शिक्षा की सूची का विषय है, तो शिक्षा की सूची का विषय है दोस्तों समवर्ती सूची का विषय, ध्यान रखेंगे। इसके इस पर हम लोग क्या कह सकते हैं, शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है। इसका अर्थ ये हुआ कि इस पर भारतीय संसद व राज्य विधानमंडल दोनों कानून बना सकते हैं, लेकिन अगर किसी भी विषय पर दोनों के मध्य विवाद उत्पन्न होता है तो भारतीय संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। जनगणना की सूची का विषय संघ सूची का विषय है, ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद इकसठ का संबंध किससे? अब क्वेश्चन को पलट के दिया जा रहा है दोस्तों, दोनों तरफ से आप लोग समझ लीजिए। अनुच्छेद इकसठ का संबंध किससे है? ज्यादातर क्वेश्चंस ऐसे ही पूछे जाते हैं एसएससी के तौर, आप लोग जानते हैं, बहुत सारे एग्जाम आप लोग डायरेक्ट दोस्तों एनालाइज भी किए होंगे, देखे भी होंगे, चाहे एमटीएस हो, सीएचएसएल हो, सीजीएल हो या जीडी जो करवाया गया था 2023 का, 2021 का, सारे क्वेश्चन की ट्रेंड आप लोग देख सकते हैं। अनुच्छेद इकसठ का संबंध किससे? तो राष्ट्रपति पर चलाई जाने वाली महाभियोग प्रक्रिया से संबंधित है, आर्टिकल 61। नेक्स्ट है, अनुच्छेद 112 का संबंध किससे? वार्षिक वित्तीय विवरण से है। भारतीय संविधान में बजट शब्द का कहीं पर भी कोई वर्णन नहीं, इसे वार्षिक वित्तीय विवरण के नाम से जाना जाता है और इसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में है। वित्तीय वर्ष कब से प्रारंभ होता है? एक अप्रैल से। कब आखिरी डेट क्या है? इकतीस मार्च है, ध्यान रखेंगे। अगला है, वित्त आयोग का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 280, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। वित्त आयोग किस अनुच्छेद में है? 280 में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुसूची में 22 भाषाओं का वर्णन है? तो आठवीं अनुसूची है। सातवीं अनुसूची पे हम लोग बात कर चुके हैं, जिसमें संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची का वर्णन है।
और जो आठवीं अनुसूची है इसमें भाषाओं का वर्णन है। क्वेश्चन तीन चार तरह से पूछ लिया जाता है, जैसे भारतीय संविधान के किस अनुसूची में भाषाओं का वर्णन है, तो आठवीं अनुसूची। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का वर्णन है, तो बाईस भाषाओं का। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है, तो भाषा से संबंधित है। कई तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, विकल्प दे दिए जाते हैं। अगला है दल बदल से संबंधित प्रावधान संविधान के किस अनुसूची में, तो दसवीं अनुसूची में है। नेक्स्ट, संसद के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है, राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जाता है। ध्यान देंगे आप लोग, भारत संसद के संयुक्त अधिवेशन को बुलाने का अधिकार या शक्तियां, उसके अलावा संसद के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करने का अधिकार या शक्तियां, और संसद का जो निचला सदन है लोकसभा उसे भंग करने का अधिकार या शक्तियां, ये तीनों राष्ट्रपति को प्राप्त है। लेकिन जब अध्यक्षता की बात होगी, यानी कि संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है, तब आपका करेक्ट आंसर लोकसभा अध्यक्ष होगा। नेक्स्ट, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है, तो लोकसभा के प्रति। नेक्स्ट, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अगला है, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त है, तो सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा दसवीं अनुसूची संविधान में जोड़ी गई। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछे गए हैं दोस्तों, इसलिए कई तरह से क्वेश्चंस को डालने का प्रयास कर रहे हैं और रिवीजन आप लोग जरूर कीजिएगा। क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा दसवीं अनुसूची संविधान में जोड़ी गई, तो बावनवां संविधान संशोधन था जो कि 1985 में किया गया था। अब क्वेश्चन पलट के भी पूछा सकता है, बावनवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है। अगला है दोस्तों, संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु किस वर्ष से घटाकर अट्ठावन वर्ष कर दी गई, तो इकसठवां संविधान संशोधन था जो कि 1989 में किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इक्कीस वर्ष से घटाकर अट्ठावन वर्ष कर दी गई, इकसठवां संविधान संशोधन 1989 के द्वारा। अगला है, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया, हम लोग चर्चा कर चुके हैं, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन था जो कि 1992 में किया गया था। ध्यान रखेंगे, बयालीसवां उन्नीस सौ छिहत्तर, चौवालीसवां उन्नीस सौ अठहत्तर, छियासीवां दो हज़ार दो और तिहत्तरवां उन्नीस सौ बानबे, ये चारों दोस्तों बार बार पूछे जाते हैं। चलेंगे आगे दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ पे पीडीएफ के बारे में बात करेंगे। तीन पीडीएफ हमारा लगा हुआ है, आप ध्यान दीजिएगा। उसके बाद पुनः हम लोग करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। पहला दोस्तों हमारा एसएससी जीडी का ही लगा हुआ है, बीस फरवरी से आप लोग जानते हैं इसका एग्जाम शुरू हो रहा है। दोस्तों इसमें ध्यान दीजिएगा आप लोग, आपके जो सिलेबस यानी कि पाठ्यक्रम रखे गए हैं, जीके जीएस है, जनरल साइंस आपका शामिल है, इसमें करंट अफेयर्स और हिंदी है, इसके अलावा मैथ और रीजनिंग है। इनके पूरे पीडीएफ को दोस्तों हमारे द्वारा 25 सेट के द्वारा दिया जाएगा। पेड फीस फिफ्टी रुपीज़ रखी गई, अगर आप इच्छुक हैं तो मैसेज करके जुड़ सकते हैं, नीचे हमारा व्हाट्सअप नंबर है। इसमें जो मैथ और रीजनिंग है दोस्तों, ये इसका पीडीएफ नहीं दिया जा सकता, आप लोग जानते हैं। कारण यह है कि इसको दोस्तों आप लोगों को वीडियोस देख के प्रैक्टिस करने होते हैं। हमारी स्टडी चैनल पे भी रीजनिंग का बराबर दोस्तों वीडियोस दिया जा रहा है। सेकंड जो लगा हुआ दोस्तों सम, यहाँ पे सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान और करंट अफेयर्स है। इसमें किसका दोस्तों बिहार एसएससी टेन प्लस टू आप लोग जानते हैं, लगभग फरवरी में इसका भी एग्जाम होगा। इनका कंबाइन नहीं किया जा सकता, कारण यह है दोस्तों क्योंकि एसएससी जीडी में हिंदी है, बिहार एसएससी में हिंदी नहीं है। बिहार एसएससी में बिहार जीके के भी स्पेशल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। दूसरी बात यह है दोस्तों कि सामान्य विज्ञान के जो क्वेश्चंस है बिहार एसएससी में ज़्यादा पूछे जाएंगे और एसएससी जीडी में थोड़े कम पूछे जाएंगे, और हम लोग रिस्क नहीं ले सकते किसी भी क्वेश्चंस पर, इसलिए कंबाइन नहीं किया जा सकता। इसकी भी कीमत पचास रुपये रखी गई। नीचे हमारा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आप इच्छुक हैं तो जुड़ सकते हैं। लास्ट पीडीएफ दोस्तों इन दोनों का पच्चीस पच्चीस सेट के द्वारा दोस्तों पूरी तरह से कंप्लीट करवाया जाएगा। जीके आपका जो रीजनिंग और मैथ है वीडियोस देख के प्रैक्टिस करने होंगे। लास्ट पीडीएफ हंड्रेड रुपीज़ की है दोस्तों। यूपीपीएससी आरओ आरओ दो हज़ार तेईस आप लोग जानते हैं। पीटी का एग्जाम लगभग फरवरी स्टार्ट में ही किया जाएगा और इसमें दो पेपर करवाए जाएंगे, जीएस सामान्य अध्ययन और सामान्य हिंदी, जिसमें छह चैप्टर शामिल है। वन फोर्टी क्वेश्चन आपका जीएस होगा, सिक्सटी क्वेश्चन हिंदी का करवाया जाएगा। काफ़ी मॉडरेट टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे दोस्तों, आप लोग जानते हैं। मटेरियल कलेक्शन में काफ़ी मेहनत करनी होगी, इसलिए इसकी कीमत दोस्तों हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। टोटल चालीस पीडीएफ इसमें दिए जाएंगे हिंदी और सामान्य अध्ययन के। तो नीचे हमारा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आप इच्छुक है दोस्तों एक अच्छी प्रिपरेशन चाहते हैं तो आप मैसेज करके जुड़ सकते हैं। एक बात और ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ठंडी का महीना चल रहा है, आप लोग बिल्कुल भी दोस्तों तैयारी से हटेगा मत। आप लोग जानते हैं दोस्तों जीवन में जब भी किसी भी चीज़ का रिजल्ट निकल कर आता है तो इसमें लिख कर नहीं आता कि आप उसके कार्य के समय, तैयारी के समय परेशान थे, आप बीमार थे, कोई परेशानियां थी या आप मजबूर थे। रिजल्ट में एक ही चीज़ लिख कर आता है कि आप होने वाले एग्जाम में पास हो या फेल, और जवाब भी एक ही देना होता है कि हम जीते या हारे। अब चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन की ओर। current affairs का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? current affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चंस यहाँ पे डाले गए हैं दोस्तों। पूरी गंभीरता के साथ आप लोग इनको समझने का प्रयास कीजिएगा, किसी भी तरह से अपने दिमाग में बैठाने का प्रयास कीजिएगा, और अगर पीडीएफ लेते हैं तो अंडरलाइन लगा के एक अच्छी स्टडी करने का प्रयास कीजिएगा। क्वेश्चन है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? करेक्ट आंसर होगा एक सौ इकसठवां स्थान। अगला है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? तो एक सौ छब्बीसवां स्थान। व वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? एक सौ छब्बीसवां स्थान। तो ध्यान दीजिएगा, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में एक सौ इकसठवां है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 और वैश्विक शांति सूचकांक 2023 दोनों में एक सौ छब्बीसवां स्थान है। किसी भी तरह से ट्रिक लगाने का प्रयास कीजिएगा ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा दिनों तक ऐसे क्वेश्चन से प्रिपेयर रहें। आगे देखेंगे हम लोग अगला क्वेश्चन दोस्तों, मिस अर्थ इंडिया 2023। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा प्रियन सेन ने। नेक्स्ट है, मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का ताज किसने जीता? तो या किससे मिला? तो माधुरी पटेल को। कौन सा? मिसेज यूनिवर्स इंडिया 2023 का ताज किसे मिला? माधुरी पटेल को। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 जीता है? तो रवि कन्नन है। कौन है? रवि कन्नन है। मोस्ट वन क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। आगे चलते हैं हम लोग।
अगला है दोस्तों, फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने। और ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 में पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने। दोनों ध्यान दीजिएगा, फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 और ऑस्ट्रेलिया ओपन 2023 दोनों में पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने। आगे देखेंगे हम लोग, अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, दो क्वेश्चन एक साथ कलेक्ट किए हैं क्योंकि आवश्यकता भी है एक साथ लाने का इसका। फुटबॉल टूर्नामेंट संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता? कर्नाटक ने। और फुटबॉल टूर्नामेंट संतोष ट्रॉफी 2023 की उपविजेता टीम कौन सी? मेघालय। दोनों एक साथ ध्यान दीजिएगा ताकि उपविजेता और उपविजेता दोनों आप लोगों के क्लियर रहें, अलग अलग भटकना ना रहे और कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। फिर देखिएगा, रणजी ट्रॉफी 2023 की विजेता टीम कौन सी है? सौराष्ट्र है। और रणजी ट्रॉफी 2023 की उपविजेता टीम कौन सी है? बंगाल है। एक क्वेश्चन यहाँ से और बनता है दोस्तों संतोष ट्रॉफी से, संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है? ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, बार बार पूछा जाता है एसएससी में। तो ये फुटबॉल से संबंधित है, इसीलिए हम फुटबॉल टूर्नामेंट पहले लिख दिए, फिर लिखे संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता, तो कर्नाटक आपका करेक्ट आंसर होगा और उपविजेता मेघालय है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में जारी स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में जारी स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में शीर्ष स्थान पर कौन सा शहर रहा? तो इंदौर रहा, आप लोग जानते हैं। बहुत सारे स्वच्छता मामले में एक कंटिन्यू बना हुआ है नंबर वन पे। नेक्स्ट है, अड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? गंगूबाई काठियावाड़ी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, ब्रिक्स आप लोग जानते हैं, ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजित हुआ तो जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में किया गया। अभी दोस्तों कल यानी कि आप लोग जानते हैं कौन सा बिहार एसआई का एग्जाम था, उसमें भी क्वेश्चन पूछा गया है। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजित होगा तो ये रूस में किया जाएगा, दोनों ध्यान रखेंगे। तो ब्रिक्स 2023 जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका और ब्रिक्स 2024 का आयोजन रूस। आगे चलेंगे, अब इसी तरह से हम लोग जी ट्वेंटी को भी एक साथ देख लेंगे। तेईस में कहाँ हुआ, चौबीस में कहाँ होगा। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किस देश ने की? भारत के द्वारा, आप लोग जानते हैं। और जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? ब्राजील करेगा। नेक्स्ट, अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? तो ये जॉर्जी गोस्पोदिनोव को दिया गया। किसे? जॉर्जी गोस्पोदिनोव को। अगला देखिएगा, बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो इंडोनेशिया में किया गया। क्या? बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? इंडोनेशिया में। आगे चलेंगे हम लोग। अगला दोस्तों I I F A Oscar award है ये दोस्तों। आई I F A 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? दृश्यम टू आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, फेमिना मिस इंडिया 2023, most important question, Femina Miss India 2023 का खिताब किसने जीता? नंदिनी गुप्ता आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला दोस्तों Tata IPL, most important question है। टाटा आईपीएल 2023 का फाइनल किस टीम ने जीता? चेन्नई सुपर किंग्स, आप लोग जानते होंगे। और टाटा आईपीएल 2023 की विजेता टीम कौन सी है? गुजरात टाइटंस है। नेक्स्ट, हाल ही में 2023 में शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो नरगिस मोहम्मदी को मिला। किसे? नरगिस मोहम्मदी को। आगे चलेंगे हम लोग।
अगला दोस्तों, हाल ही में किस साहित्य हाल ही में किसे साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 दिया गया? प्रिया एएस आपका करेक्ट आंसर होगा, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023। आगे देखिएगा, भारत में पहली ड्रोन पुलिस यूनिट की शुरुआत किस शहर में की गई? चेन्नई में की गई। नेक्स्ट है यूडीआई, आप लोग नाम सुने होंगे, unique identification authority of India इसका पूरा नाम है। के नए सीईओ कौन बने हैं? अमित अग्रवाल आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित? करंट का क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से 23 में प्रदान किया गया है। बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया? शिव शंकरी आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं, विश्व की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई? नई दिल्ली में। कहाँ पे? नई दिल्ली में। आगे, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान कौन सा रहा? संस्थान लिख गया है दोस्तों, मिसप्रिंट हो गया, स्थान बताना है तो एक सौ सत्ताईसवां स्थान है। किसमें? ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? एक सौ सत्ताईसवां स्थान। आगे चलेंगे हम लोग। अगला दोस्तों, हाल ही में 2023 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? Most number question, Goldie Goldie Claudia Goldin आपका करेक्ट आंसर होगा। एशियन गेम्स 2023 आप लोग जानते हैं हाल ही में आयोजन किया गया था इसका। एशियन गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? तो हांगझोउ चीन में किया गया। कहाँ पे? हांगझोउ चीन में। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नाटो शिखर सम्मेलन। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, NATO North Atlantic Treaty Organisation, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन इसका पूरा नाम है। शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजित किया गया तो विलनियस लिथुआनिया में किया गया। और इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो हिरोशिमा जापान में किया गया है उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.